चीला बनाने के लिए किन किन चीजों की जुरुदपड़ेगी फ्रहेंज। तो यहां मैंने लिया है उरत डाल और चावल। जो खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है तो यहां मैंने लिया है एक गिलास ओरत डाल इस गिलास से और इसी गिलास से मैंने लिया है तीन गिलास चावल आपको क्या करना है friends, कि आप जिस भी चीज से दाल लें, कप से या कटोरी से, उसका आपको तीन गुना लेना है और मैंने इसे 5-6 गंटा पानी में भीगो कर रख दिया है, और इसमें लिया है मैंने नमक, नमक लगेगी इसमें, और जीरा इसमें ज्यादा कुछ समान लगने वाला नहीं है friends, तो अब हमें क्या करना है, कि हमको से पहले इसे पानी से निकाल के, और मिक्सी जार में डाल के, इसे हमें अच्छे से एकदम बारिक हमें पीस लेना है उसके बाद मैं बताऊंगी कि इसका वेटर हमें किस तरह से रखना है, तो आगे की process हम आगे देखेंगे, तो पहले हम इसको पीस लेते हैं चावल और और उड़त दाल को पीस लिया है, अब इसको देखते हैं हम, इसका वेटर ठीक है या नहीं इस तरह से इसमें हलका सा पानी और लगेगा, थोड़ा सा, बाद में हमें जरूरत पड़ेगी तो हम और पानी मिला सकते हैं, एक दो चीला बनाने के बाद में, अब इसमें डाल देंगे जीरा, इसमें मिक्स करना है, इसमें डालेंगे नमक, नमक हम अपने स्वात के नुसार यह हमें एक चम्मत के करीब डाल रही हूँ कि अब इसे अच्छे से हमें एकदम Mix कर देना हैं अच्छे से नमक जीरा को मिला लेना है हमें कि इस चीला बहुत ही सुन्धर बनती है Friends ऊड़ कहाने में बहुत अच्छी लगती है आप इसे चट्नी, सबजी, सावरकिंब और किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं यह हमारा अच्छे से भिंग हो गया है, चलिए बेने अब अम करके तवा चढ़ाते हैं तवा हमारा गर्म हो चुका है, मैंने अब आज आशो ऑ चढ़ा धा अब हम बनाके असार्त करते हैं इस तरह से हमें घुमाना है राउंड राउंड इस तरह से अब थोड़ा से इसे पकने देते हैं चीला हमारा थोड़ा सपक गया है अब हम तेल डालेंगे इसे उपर से इस तरह से इस तरह से डालना है हमें इसको ऐसे करना है इस तरह से पूरा तेल को फैला लेना है इस तरह से अब हमको धीरे धीरे इस तरह से निकालना है चीला को अब इस तरह से हमें किनारे से इस तरह से पहले इसे निकाल लेना है चीला को यह चीला तो हमारा निकल गया आराम से बड़े आराम से दिखें अब इसको ऐसे हमें पलड देना है और गेस को हमें मिडियम फ्लेम पे रखना है ताकि जले नहीं और इसी तरह से हमें अगला चील जब ग路 मर्स ही बनाना है अब इसी तरह दुसरे चिला हमें तेयार करना है ऐसे पानी डाल से इस तरह से बैस Integrate सिर अब इससे पिर नाहाए आप चाहें तो कटोरी से भी कर सकते हैं, अब इसको एकदम तेजी से राउंड राउंड फैलाना है, फैलाने में लेट ना करें, इस तरह से, बहुत ही पतला, बहुत ही सुंदर बनता है ये चीला, अब इसको थोड़ा पकने दें, फिर तेल लगाएंगे इसके उपर, अब ध्यान रखें कि जब चीला थोड़ा सपक जाए, तब हमें तेल लगाना है, और कभी भी आप उड़ा की और चावल दाल की चीला बनाएं, तो पहले तवा पे हमें पानी लगाना है, तेल नहीं लगाना है हमें, इस तरह से तेल फैला लें, इस तरह से किनारे किनारे से पह वो कितना सुन्दर बन रहा है चीला हमारा, इसी तरह हमें सारे चीले बना लेने हैं, सो फ्रेंड्स, चीला हमारा बनकर रेडी हो गया है, मैंने सौस के साथ सर्व किया है, आप देख रहे होंगे, कि कितना सुंदर चीला हमारा बना है ये पेपर दोंसा भी कहते हैं इसे तो आप इसे सांबर के साथ आप खा सकते हैं चटनी के साथ खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगती है और बनाना भी बहुत असान है आप इस तरह से जरूर एक बार घर पर ट्राई करें फ्रेंड्स और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं अगर आज की रेस्पी मेरी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें सेर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें फिर मिलते हैं एक नए रेस्पी के साथ नए वीडियो में तब तक चलिए धन्यवाद